जी फ्रेंड्स, HPLC troubleshooting के question answer क्या होते हैं आज वो डिस्कस करेंगे। ये वीडियो को एंड तक देखिए, एक एक चीज़ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि troubleshooting से रिलेटेड किस तरह आपने डिस्कशन करनी होती है। आगे चलने से पहले आप देख रहे हैं मेरा चैनल voice of kayani और मैं सफदर खान kayani. सबसे पहले एक बात आपसे ये पूछी जाएगी, what is trouble shooting. Trouble shooting से आप क्या अंडरस्टैंड करते हैं? अगर आप HPLC पे काम कर रहे हैं, HPLC एरिया में जा रहे हैं, स्पेशली HPLC सुपरवाइजर जा रहे हैं, तो आपसे troubleshooting के हवाले से लाजमी चीज़ें पूछी जाएंगी। What is troubleshooting, इसका आंसर आपने ये देना है। जो troubleshooting है बेसिकली आपको पता है कि HPLC पे वर्किंग के लिए क्राइटेरिया ये है कि आपकी चीज़ें फुलफिलमेंट होनी चाहिए as per S S T, as per peak shape, as per retention time. उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स है। पीक आपकी शार्प होनी चाहिए, टेलिंग आपकी अंडर लिमिट होनी चाहिए, फ्रंटिंग नहीं होनी चाहिए, रेजोल्यूशन आपका परफेक्ट होना चाहिए, RSD आपकी ठीक आनी चाहिए। जब ये चीज़ें ठीक नहीं आ रही होती तो वो होती ट्रबल्स। इन्हीं को डील करना, इन्हीं प्रॉब्लम्स को, चीज़ों को पीक ठीक ना आना, RSD का ठीक ना आना, बेसलाइन ठीक ना होना, लीकेज आना, एयर बबल आ जाना, इन प्रॉब्लम को हैंडल करना troubleshooting कहलाता है। वेरी सिंपल वे में आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। ये इसका पहला आंसर है। दूसरी चीज़ आपसे लाजमी पूछी जाएगी नंबर दो, what is the reason behind the failure of the RSD। RSD आपकी क्यों नॉर्मली फेल हो जाती है? HPLC पे एनालिस्ट काम कर रहा होता है, क्या कॉजेज है behind the RSD failure, क्या वजह होती है कि आपकी RSD फेल हो जाती है? आंसर आपने देना है। याद रखिएगा कि RSD फेल होने के पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं, सही है, बहुत सारे कॉजेज है। इसमें आपका इंस्ट्रूमेंट भी इन्वॉल्व है और इसके आप में आपका एनालिस्ट सेल्फ इन्वॉल्व है। एनालिस्ट की भी गलती होती है इसकी वजह से आपकी RSD फेल होती है। वो कैसे? फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके HPLC सिस्टम के अंदर एयर बबल है, आपके RSD फेल हो जाएगी, क्योंकि आपके एरिया में वेरिएशन आ जाएगा। नंबर वन रीजन। अगर आपका इंजेक्शन सिस्टम सूटेबिलिटी का इंजेक्शन जो ले रहा है वो ठीक तरीके से नहीं ले रहा, माइक्रोलीटर में वेरिएशन आ रहा है, आपकी RSD फेल हो जाएगी। एनालिस्ट के एंड से अगर आप बात करेंगे, अगर एनालिस्ट ने स्टैंडर्ड ही ठीक तरीके से नहीं बनाया, उस सॉल्वेंट को ठीक तरीके से मिक्स ही नहीं किया, होमोजेनाइज ही नहीं किया, आपकी RSD फेल हो जाएगी। RSD फेल होने के पीछे आपका इंस्ट्रूमेंट कॉजेज है और आपका एनालिस्ट दोनों इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। नंबर तीन, आपसे एक चीज़ और पूछी जाएगी, वाई RSD शिफ्ट, यानी आपका RT क्यों शिफ्ट हो जाता है? HPLC में आप काम कर रहे हैं, ड्यूरिंग एनालिसिस आपका रिटेंशन टाइम क्यों शिफ्ट होता है? इसका आंसर आपने ये देना है। जब भी आपका रिटेंशन टाइम जो शिफ्ट होता है ना, अगर चेंज हो जाता है ड्यूरिंग वर्किंग एनालिसिस में बहुत सारे फैक्टर है। नंबर वन फैक्टर जो बड़ा रोल अदा करता है वो आपके मोबाइल फेस की पीएच है। जब आप मोबाइल फेस की पीएच ठीक तरीके से एडजस्ट नहीं करते, ठीक मेंटेन नहीं करते, पॉइंट्स पे डिफरेंस जो लिमिट अलाउ है point zero five plus minus होती है, उससे ज़्यादा वेरिएशन ले आते हैं तो आपका रिटेंशन टाइम एक बैच से दूसरे बैच में शिफ्ट होता है, वो चेंज हो जाता है। एक एनालिसिस में कुछ और होता है, दूसरे एनालिसिस में कुछ और होगा, ठीक है। नंबर दो, आपका कॉलम की परफॉर्मेंस ठीक नहीं है तो भी आपका रिटेंशन टाइम शिफ्ट होगा। अगर आपका कॉलम ठीक तरीके से वॉश नहीं है, उसकी हेल्थ डाउन हो चुकी है, उसकी परफॉर्मेंस डाउन है, तो आपका रिटेंशन टाइम बैलेंस नहीं रहेगा, याद रखिए। नंबर चार, आपसे क्वेश्चन ये लाजमी पूछते हैं troubleshooting के हवाले से, क्रॉस क्वेश्चन जिसको कहते हैं उस बारे से बता रहा हूँ कि सिस्टम में backpressure बढ़ने की क्या वजह होती है, क्यों सिस्टम का वेरिएशन आता है, सिस्टम का जो HPLC का पंप का प्रेशर है वो क्यों अप्स डाउन होता है समटाइम्स, इसके पीछे क्या कॉजेज हैं। इसका आंसर बड़े टेक्निकल वे में आपने देना है। डेफिनेटली अगर आपके सिस्टम का आंसर बता रहा हूँ, सिस्टम का अगर आपका backpressure या सिस्टम का पंप का प्रेशर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है, इसके पीछे कॉजेज है। नंबर वन क्या है, या तो आपके सिस्टम में कंटामिनेशन है, कहीं पे ब्लॉकेज है, या तो आपके कॉलम के लेवल पे ब्लॉकेज है, ठीक है, वो कंटामिनेटेड है, या आपके जो, अ, फ्रिट्स लगी हुई है या फिल्टर्स लगे हुए हैं, इनलाइन फिल्टर्स लगा वो ब्लॉक है, ठीक है। इस दो वजह मेन रीजन है। नंबर वन, या तो आपका सॉल्वेंट कंटामिनेशन, आपने ठीक तरीके से वॉश नहीं किया, ठीक है। नंबर तीन, नंबर चौथा रीजन इसका ये भी हो सकता है, हो सकता है आपके सिस्टम में एयर बबल हो, एयर बबल की वजह से भी आपके सिस्टम का backpressure बढ़ेगा भी और और डाउन भी होगा, स्टेबल नहीं रहेगा, ठीक है, याद रखिएगा। नंबर पांचवा क्वेश्चन एक आदमी लाजमी पूछा जाएगा कि हम HPLC के कॉलम वॉशिंग के लिए क्यों वाटर यूज करते हैं, मेथनॉल यूज करते हैं और ACN को यूज करते हैं। ये नॉर्मली यूज होने वाला सॉल्यूशन है। रीजन बताएंगे, आपको पता है वॉश तो आप करते ही हैं, रीजन क्या है। उसकी वजह ये कि देना है कि डिफरेंट सॉल्वेंट की सेलेक्टिविटी इस लिहाज से होती है on this basis of mobile phase की कंपोजिशन। ये देखा जाता है कि आपने जो एनालिसिस की है, बैच रन किया है, उसकी कंपोजिशन क्या थी, उस लिहाज से सॉल्वेंट चूज किए जाते हैं। अगर आपने कोई बफर्ड सॉल्वेंट यूज किया है, मोबाइल फेस आपके बफर है, तो डेफिनेटली पहले आप वाटर से वॉश करते हैं और फिर उसके बाद मेथनॉल पे लेके आते हैं या ACN में लेके आते हैं। समटाइम ऐसा होता है कि जस्ट आप mobile phase just pure methanol था तो आप जस्ट मेथनॉल से वॉश करते हैं। वजह डिफरेंट सॉल्वेंट्स यूज करने की ये है कि कुछ कंपाउंड या सॉल्युबल जो इंप्योरिटीज होती है जो स्टक कर जाती है ड्यूरिंग एनालिसिस, कुछ मेथनॉल में सॉल्युबल होती है, कुछ ACN में सॉल्युबल होती है, कुछ वाटर सॉल्युबल होती है। तो इस तरह डिफरेंट सॉल्वेंट का मीडियम इसीलिए दिया जाता है ताकि वो इंप्योरिटीज जो है वो वहां से रिमूव हो जाए डिफरेंट सॉल्वेंट के अंदर, डिफरेंट मीडियम के अंदर। इसके बाद एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे और पूछी जाती है कि हम 50% मेथनॉल क्यों यूज़ करते हैं HPLC कॉलम वॉशिंग में। बड़ा टेक्निकल सवाल है, अक्सर लोग आपसे पूछते हैं कि कॉलम वॉशिंग के अंदर HPLC वॉशिंग में 50% मेथनॉल क्यों कर-, क्यों यूज़ करते हैं, हम 20% क्यों नहीं करते, 40% क्यों नहीं करते या 60% क्यों नहीं करते, इसकी वजह क्या है? इसका रीज़न आपने ये बताना है कि जो 50% लिमिट है, बेस्ट प्रैक्टिस रिकमेंडेड यही है कि इस लेवल पे आपके कॉलम के अंदर फंगल ग्रोथ होने के चांसेस कम होते हैं। जब आप, आ, आ, मेथनॉल का सॉल्वेंट रेशो 50 से नीचे लाते हैं तो फंगल ग्रोथ के चांसेस बढ़ते हैं, इसीलिए बेस्ट प्रैक्टिस और रिकमेंडेड ये 100% की होती है, ठीक है। या तो आप 100% मेथनॉल से वॉश करें, वो बेस्ट क्राइटेरिया है, लेकिन वो फिर कॉस्ट इफेक्टिव होता है, कंपनी पे डिपेंड करता है, आपके ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है वो कॉस्ट बेयर कर सकती है या नहीं। तो इसीलिए बॉटम लेवल जो वॉशिंग के लिए कहा गया है वो 50% मिथेनॉल को कहा गया है या 50% एसिन को कहा गया है। इसकी वजह क्या है कि इस लेवल पे कॉलम में फंगल में ग्रोथ होने के चांसेस कम होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा हमेशा बात। नंबर सेवन क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि how to remove the air in HPLC pump system. HPLC के अंदर से आप एयर किस तरह रिमूव करते हैं, ये बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है HPLC एनालिसिस के अंदर, trouble shooting का पार्ट है। तो याद रखिए आंसर यही है कि जब भी एयर रिमूव की जाती है सबसे पहला ऑप्शन होता है पर्जिंग सिस्टम। HPLC के अंदर एक पर्ज वॉल लगा होता है जिसके थ्रू आप अपने सिस्टम से एयर रिमूव करते हैं। और दूसरा, इससे पहले आप HPLC की एयर की कंडीशन देखते हैं कि एयर है किस लेवल पे, वो चेक करना भी जरूरी है। हो सकता है कॉलम लेवल पे एज हो तो पर्ज से अलग क्राइटेरिया वॉशिंग का निकलेगा, उससे किसी ट्यूबिंग में डिटेक्टर लेवल तक चली गई तो क्राइटेरिया कुछ और होता है। समटाइम ऐसा होता है पर्ज वॉल से एयर रिमूव नहीं हो रही तो फिर आप सिरिंज के थ्रू भी एयर सक करते हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये। तीसरा ऑप्शन ये, तो आपके HPLC पंप में चेक वॉल्स लगे थे दो, उनको लिटिल बिट थोड़ा सा लूज करने से भी एयर रिमूव हो जाती है। के बाद एट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि HPLC में एनालिसिस में एरिया वेरिएट क्यों कर जाता है। समटाइम आप देखते हैं ना, आपके HPLC का आप एक इंजेक्शन लगा रहे हो और उसमें एरिया में बहुत ज़्यादा वेरिएशन आ रहा है जो लिमिट से बाहर चला जाता है, उसकी एक लिमिट एक्सेप्टेबल आपको पता है। मैं आपको बताता हूँ क्या है एरिया वेरिएशन के पीछे। इसका आंसर आपने देना है कि डेफिनेटली जब आपके सिस्टम में HPLC में एरिया वेरिएशन आता है, इसके लिए बहुत सारे कॉजेज है। नंबर वन कॉजेज है कि आपका सैंपल ठीक तरीके से नहीं बना, आपने उसको मिक्स ठीक तरीके से नहीं किया, वो होमोजेनाइज नहीं है, तो एरिया में वेरिएशन आ रहा है। दूसरा, आपके सिस्टम के अंदर एयर है, जब सिस्टम में एयर होती है तो आपके एरिया में वेरिएशन आ जाता है, आपके एरिया में वेरिएशन आएगा तो डेफिनेटली फिर आपकी RSD आउट होती है, बहुत सारे फैक्टर इफेक्ट कर जाते हैं। ये दो इसके कॉमनली सिलेक्टेड मैं बता रहा हूँ, वैसे तो बहुत सारे रीजन है, आपने एक समराइज वे में आंसर करना होता है। नंबर नाइन आपसे पूछा जाएगा what is the causes behind peak tailing. Tailing आपको पता आती तो है, ठीक है, लेकिन आपसे पूछ सकते हैं नंबर नौ पे कि टेलिंग आने के पीछे क्या कॉजेज है, टेलिंग अक्सर क्यों आती है, क्यों टेलिंग बढ़ जाती है। इसका आंसर यही है, बहुत सारी बातें इसके पीछे भी है। जब भी याद रखें HPLC जो टेलिंग आ रही होती है इस पर ज़्यादा डिपेंड करता है आपके कॉलम की परफॉर्मेंस, आपके कॉलम के थ्योरेटिकल प्लेट्स। जब आपके कॉलम की थ्योरेटिकल प्लेट्स सप्रेस्ड हो जाए या कॉलम की लाइफ डिक्रीज हो जाए तो आपके कॉलम में HPLC में पीक में टेलिंग आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। या एक वजह ये, दूसरी या तो आपके जो सैंपल कंसंट्रेशन है या आपकी लास्ट डाइल्यूशन है वो कंपैटिबल ना हो आपके मोबाइल फेस के साथ, तो भी आपकी पीक टेलिंग आएगी। ये दो बातें हमेशा याद रखिएगा। नंबर वन, आपका कॉलम कंटामिनेटेड है बहुत ज़्यादा, ठीक है, उसकी ठीक तरीके से वॉशिंग नहीं हुई है तो आपकी पीक टेलिंग के चांसेस बढ़ेंगे, या उसकी लाइफ कम हो चुकी है तो भी पीक टेलिंग आएगी। नंबर दो बड़ा रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न ये है नंबर दो कि या आपके जो सैंपल आपने स्टैंडर्ड जो यूज़ किया उसकी लास्ट डाइल्यूशन कंपैटिबल नहीं थी मोबाइल फेस के साथ, तो भी आपकी पीक टेलिंग आएगी। इसीलिए रिकमेंडेड यही है कि आप सैंपल या स्टैंडर्ड की लास्ट डाइल्यूशन आपके मोबाइल फेस के अंदर होनी चाहिए। डाइल्यूएंट आपका इस तरह हो कि उसकी लास्ट डाइल्यूशन मोबाइल फेस के अंदर ही हो ताकि वो कंपेरेबल रहे, कंपैटिबल हो एक दूसरे के, तो इससे भी टेलिंग के चांसेस कम हो जाते हैं। अगर कंपैटिबल नहीं होगा, लास्ट डाइल्यूशन किसी और में होगी, मोबाइल फेस किसी और में, तो पीक टेलिंग के चांसेस बढ़ते हैं।
इस तरह आपने टेक्निकली इसका जवाब देना। नंबर दस, what is the role of theoretical plates. जब कॉलम की बात होती है तो थ्योरेटिकल प्लेट्स का क्या रोल है HPLC के अंदर और क्यों इतनी इंपॉर्टेंस है। थ्योरेटिकल प्लेट्स यार एक इमेजिनरी प्लेट्स काउंट होती है, ये परफॉर्मेंस देती है आपके कॉलम की लाइफ। जब भी आप कोई HPLC कॉलम यूज़ करते हैं तो उसकी परफॉर्मेंस जजमेंट हो रही होती है on the basis of theoretical plate, और उसकी क्राइटेरिया ये है कि वो मिनिमम 1500 से या 2000 तक होनी चाहिए कम से कम किसी भी कॉलम की, ठीक है। प्लेट्स का आपके कॉलम के परफॉर्मेंस में बहुत बड़ा रोल है, ठीक है, याद रखिएगा। ये कुछ वो सिलेक्टेड मैंने निकाली चीज़ें, तो वैसे तो बहुत सारे आपसे कुछ भी सवाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ सिलेक्टेड 10 से 12 सवाल आपके लिए निकाले, कितने आते हैं। अभी वीडियो का आप एंड करते हैं और होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। इन दी एंड अगेन ये कहूँगा जो लोग चैनल पे न्यू है वो लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की टेक्निकल वीडियो आप तक पहुँचती रहे। Thank you for watching, अल्लाह हाफिज़।